नमस्कार मित्रों, srilanka से बेहद चौंकाने वाली तस्वीरें सामने आ रही हैं। जिस तरह से जनता ने वहां विद्रोह किया है और जिस तरह से राष्ट्रपति भवन में आम लोग घुस आए हैं, स्विमिंग पूल से लेकर किचन से लेकर तमाम राष्ट्रपति भवन के कोने-कोने पर आम जनता विद्रोह कर रही है और जो तस्वीरें हैं वो वाकई में भारत का बहुत ही करीबी ये पड़ोसी मुल्क है। वहाँ से जब ये तस्वीरें आती हैं तो भारत के लिए भी ये सोचनीय और चिंतनीय विषय बन जाता है। हालांकि INDIAFIRST के इसी प्रोग्राम के जरिए प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य पंडित विनोद गौतम ने भविष्यवाणी की थी कि srilanka में इस तरह की स्थितियां देखने को मिल सकती हैं, जो कि कमोबेश अब वैसी ही तस्वीरें सामने आ रही हैं। लिहाजा अब ये जानना बेहद ज़रूरी है कि आखिर srilanka का भविष्य क्या है, आने वाले दिनों में हमें और किस तरह की तस्वीरें srilanka में देखने को मिल सकती है और क्या भारत को एक बड़ी भूमिका यहाँ पर निभा सकता है। तो बिना कोई वक्त ज़ाया करे हम स्वागत करेंगे प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य पंडित विनोद गौतम जी का। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। पंडित जी, जो भविष्यवाणी आपने पूर्व में की थी वो यहाँ पर सत्य साबित होती दिखाई दे रही हैं। अ, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आने वाले दिनों में srilanka में जिस तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं, इन तस्वीरों का भविष्य क्या है? आने क्या और भी इस तरह से भयावह तस्वीरें देखने को मिल सकती हैं अराजकता की?
देखिए, srilanka में जो ग्रह बल, भाग्य बल और कर्म बल की कमी आ रही है, ये ग्रहों की स्थिति लगातार अभी से नहीं, ये ढाई वर्षों से धीरे धीरे जैसे कोई घुन लग जाती है किसी चीज में और फिर वो उसको समाप्त कर देती है, तो इसी प्रकार से घुन जैसी चीजें srilanka में लगी हुई हैं। ग्रहों का बल srilanka को प्राप्त नहीं हो रहा है, फलस्वरूप srilanka में अराजकता की स्थिति और भी ज्यादा बढ़ जाएगी।
अराजकता और मतलब ये जो तस्वीर आ रही है उससे भी ज़्यादा अराजकता रहेगी,
जी, इससे भी ज्यादा अराजकतापूर्ण स्थिति बनेगी और लूट खसोट, चोरी डकैती इत्यादि की बहुत बड़ी बड़ी स्थितियां, घटनाएं घटित होंगी। साथ ही वहां के जो छोटे मोटे प्रशासक या लीडर हैं जो उस समय पर राज्य में काम कर रहे थे, उनके लिए भी खतरा है, संकट है,
यानी कि उनकी जान को भी खतरा है।
जी हाँ, निश्चित तौर पर आशुतोष जी, जब भी कभी कोई जनता विद्रोह करती है तो निश्चित तौर पर जो पूर्व शासक होते हैं उनके ऊपर खतरा आ जाता है, संकट आ जाता है।
पंडित जी, ये जो चीन के जो कर्ज के जाल में srilanka फंसा, क्या उनकी जनता और वहाँ के नेताओं का भी समझ आ चुका है कि देखिए उन्होंने क्या गलती की थी भारत से दूर जाने पे?
बिल्कुल, विद्रोह का अर्थ ही यही निकलता है। जब भी जनता विद्रोह करती है तो जनता का जो घर है सामाजिकता का, वो वर्तमान समय पर गुरु अभी अपनी स्वयं की राशि में विराजमान है, मीन राशि में। ये सामाजिकता और जनता को पालने वाला घर है। अगर देखा जाए तो उसका जो बलिपन है, तो जनता का जो विद्रोह है वो और भी ज्यादा बढ़ सकता है। और देखा जाए तो भारत की जो मानवीय सहायता है वो srilanka को पुनः एक बार प्राप्त हो सकती है। साथ ही अन्य देश भी भारत के ही साथ मिलकर के srilanka को एक बार पुनः खड़ा करने में मदद कर सकते हैं।
यानी कि लगभग कितने समय तक ये अराजकता का माहौल आप देख रहे हैं और कितने समय बाद थोड़ी स्थिति सुधरेगी?
ग्रह योग एक माह तक अराजकता की स्थितियां बनाए हुए हैं। साथ ही srilanka में अस्थिरतापूर्ण स्थितियां रहेंगी। सैन्य बल का प्रभाव वहां पर प्रभावी रहेगा। इसके पश्चात जो स्थितियां बनेंगी उसमें भी ढाई वर्ष का समय लग जाएगा उसको अभी चीन से निकलने के लिए।
पंडित जी, चूंकि भारत से सबसे करीबी तौर पर srilanka जुड़ा हुआ है और लिट्टे जैसा एक जो समूह था उसकी गतिविधियां भी भारत में रही थी। भारत के जो पूर्व प्रधानमंत्री है उनकी जान भी कहीं ना कहीं srilanka की वजह से ही गई थी। अब जो srilanka में इस तरह का अराजकता का माहौल है, क्या भारत के लिए आप किस तरह से तस्वीर देख रहे हैं? भारत को क्या सतर्क रहने की आवश्यकता है? भारत के लिए किस तरह की स्थिति आप देख रहे हैं?
भारत की प्रभाव राशि मकर वर्तमान समय पर बहुत ही बलशाली स्थिति में चल रही है। देखा जाए तो भारत में इतने बड़े विदेशी षड्यंत्र चल रहे हैं, उसके बावजूद भी भारत में किसी भी प्रकार की कोई अस्थिरतापूर्ण स्थिति नहीं बना पा रहे हैं। तो भारत भारत का भाग्य बल और कर्म बल और देखा जाए तो जो अन्य ग्रहों की जो युतियां हैं वो भारत के पक्ष में जा रही हैं। तो भारत की प्रकृति और भूगोल के हिसाब से जो ग्रह भारत को ऊर्जा दे रहे हैं वो सकारात्मक ऊर्जा दे रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में भारत का प्रभुत्व पड़ोसी देशों के सामने बना रहेगा और प्रभुत्व की स्थिति लगातार भारत की आगामी 10 वर्ष के अंदर चरम पर होंगी।
पंडित जी, ये जो हालात इस समय हम देख रहे हैं तो भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये अवसर भी कहा जा सकता है, क्योंकि चीन ने srilanka में काफ़ी जो बड़ा ज़मीन है, बंदरगाह है, उसको लीज पर ले लिया था और इससे भारत की जो सामरिक स्थिति है उस पर बहुत ही बड़ा खतरा उत्पन्न हो गया था। हिंद महासागर में चीन लगातार भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है। तो अब चूंकि ये पूरा का पूरा जो मकड़ जाल है, जो जिस संकट में srilanka घिरा हुआ है, उसमें बड़ी वजह चीन का कर्ज भी है। तो क्या वहाँ की जनता, वहाँ के राजनेता, वहाँ की व्यवस्था अभी बात समझ चुके हैं और क्या इससे भारत को कुछ लाभ होगा आने वाले समय में अपनी सामरिक, यानी कि अपनी कूटनीतिक सामरिक आर्मी पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भारत के लिए?
जी हाँ आशुतोष जी, इस समय पर जो भारत के प्रभाव हैं वो कूटनीतिक जो ग्रह हैं वो बहुत ही बलशाली हैं। आप सोचें कि ये सभी देशों में प्रभुत्वता हासिल करने में सक्षम है। जहां तक चीन और srilanka की स्थिति है तो भारत अपने किसी भी संकट को दूर करने के लिए पूरी तरह से srilanka की मदद करेगा और निश्चित तौर पर पुराने जो संबंध थे उनको हासिल भी कर लेगा और अपना प्रभुत्व भी srilanka पर फिर से उसी प्रकार कायम कर लेगा।
यानी कि चीन को पीछे धकेलने में हिंदुस्तान कामयाब हो जाएगा।
जी हाँ, चीन की स्थितियां अन्य देश भी, चीन के अलावा भी अन्य देशों में चीन को तो धकेलेगा ही, वो अपना प्रभुत्व पूरी तरह से बनाए रखेगा।
तो भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण अवसर है। srilanka के हालात बद से बदतर है। हम उम्मीद करेंगे कि वहाँ की जनता को ज़्यादा नुकसान ना हो, srilanka में हालात नॉर्मलाइजेशन की तरफ आगे बढ़ें। लेकिन जो भविष्यवाणी यहाँ पर पंडित जी कर रहे हैं, आने वाले एक महीने srilanka के लिए बेहद क्रिटिकल है। वहाँ पर स्थिति और बिगड़ेगी, अराजकता का और माहौल बिगड़ेगा और ऐसी स्थिति में भारत एक बड़ी भूमिका यहाँ पर अपने पड़ोसी देश के साथ निभाने जा रहा है और यहाँ पर चीन को बड़ी ही कूटनीतिक और सामरिक यहाँ पर पराजय देखने को मिलेगी और भारत का प्रभुत्व यानी कि भारत का प्रभाव, भारत का जो कहीं ना कहीं दबदबा है, उसमें आने वाले दिनों में बढ़ोतरी यहाँ पर दिखाई देगी। तो आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा, आप और कुछ क्या जानना चाहते हैं, लगातार जुड़े रहिए INDIAFIRST के साथ। चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कोई देरी ना करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने कमेंट्स हमें ज़रूर बताएं। हम लगातार इस तरह के वीडियोस आपके सामने लाते रहेंगे। नमस्कार।